It's not a game, it's a rage thing.
Hello everyone, आज का वीडियो स्पेशल होने वाला है हमारे क्लास फिफ्थ के बच्चों के लिए जो केवीएस में पढ़ रहे हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उनके इंग्लिश सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर को कि क्वेश्चन पेपर कैसे बनेगा, क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आएंगे, क्वेश्चन पेपर की design क्या होगी। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो और सबसे पहले ये जान लेते हैं कि सेशन एंडिंग एग्जाम कितने मार्क्स का होगा। सेशन एंडिंग एग्जाम 80 मार्क्स का होगा, जिसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एमडीपी प्रोजेक्ट 20 मार्क्स का होगा, ओरल टेस्ट 20 मार्क्स का होगा, पेन पेपर टेस्ट यानी रिटन टेस्ट 40 मार्क्स का होगा। पहले ये 80 नंबर का होता था सिर्फ, लेकिन अब क्या किया गया है, बर्डन कम करने के लिए 40 मार्क्स को एमडीपी और ओरल टेस्ट को दे दिया गया है। तो आइए देखते हैं आखिर पेन पेपर टेस्ट की design क्या होगी, जिसको बोलते हैं blue print. Blue print class third fourth fifth का सेम रहेगा, बस क्या डिफरेंस होगा, आपकी टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन आपके क्वेश्चन पेपर में आएंगे। टाइम दो घंटा तीस मिनट होगा, टोटल मार्क्स चालीस होंगे। अब देखते हैं कौन-कौन से सेक्शन होंगे। पहला सेक्शन होगा रीडिंग का। रीडिंग में दिया जाएगा आपको one unseen passage. Word limit of passage class third में twenty five to thirty five words की रहेगी, क्लास फोर्थ में thirty five to fifty words रहेगी, क्लास फिफ्थ में fifty to seventy five words रहेगी। इसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे वेरी शॉर्ट आंसर, एक एक नंबर वाले पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आगे क्या है, प्रोज पोएट्री। इस सेक्शन में क्या होता है, जैसे मैंने हिंदी के पेपर में आपको बताया था, इस सेक्शन में आपसे क्वेश्चन आंसर पूछे जाएंगे जो आपके चैप्टर पर बेस्ड होंगे। इसमें क्या होगा, एक आएगा वेरी शॉर्ट आंसर एक नंबर का, और दो आएंगे शॉर्ट आंसर दो नंबर के, यानी टोटल तीन क्वेश्चन होंगे पांच मार्क्स के। आगे बढ़ते हैं, अगला सेक्शन है ग्रामर। ग्रामर में पांच क्वेश्चन आएंगे दो दो नंबर के, यानी फाइव एमसीक्यू आएंगे जो होंगे दस नंबर के। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, कहीं-कहीं ऐसा भी हो सकता है कि आपको एक एक नंबर वाले दस क्वेश्चन करने पड़े, तो इसके लिए आप तैयार रहिएगा। ये टीचर पर डिपेंड है कि वो किस तरीके से ग्रामर के पोर्शन को सेट करता है। फिर आएगी क्रिएटिव राइटिंग जो फाइव मार्क्स की होगी। फाइव इंटू वन, इसका मतलब आप समझ रहे हैं ना, लॉन्ग आंसर इसको बोलते हैं। मतलब जब पाँच नंबर का क्वेश्चन होगा तो वो लॉन्ग आंसर होगा। इसका मतलब क्रिएटिव राइटिंग जो है वो लॉन्ग आंसर वाली चीज है। अब आगे बढ़ते हैं स्पेलिंग। इस सेक्शन में फाइव एमसीक्यू होंगे जो एक एक मार्क्स के होंगे। फिर नेक्स्ट सेक्शन होगा वोकेबलरी, इसमें फाइव एमसीक्यू होंगे, वो भी पाँच पाँच नंबर के होंगे। फिर है हैंड राइटिंग। अब यहाँ पर हैंड राइटिंग में लिखा गया है हैंड राइटिंग को एस ए और एल ए के आधार पर भी असेस किया जा सकता है। इसका मतलब क्या है कि अगर हैंड राइटिंग का अलग से कोई सेक्शन नहीं दिया गया है तो इसका मतलब है जो आप अपने क्वेश्चन पेपर में आंसर लिखेंगे उसके बेस पर आपको हैंड राइटिंग के मार्क्स मिलेंगे। अब क्वेश्चन पेपर को अच्छे से समझने के लिए आइए देखते हैं सैंपल टेस्ट पेपर। ये रहा हमारा sample paper, class fifth, subject English, total marks 40, time है 2 और 30 मिनट्स। नोट भी लिख दिया गया है, marks of hand writing will be given on the basis of hand written answers and creative writing. पहला सेक्शन है रीडिंग। मैंने आपको बताया था रीडिंग में अनसीन पैसेज आएगा। इस पैसेज को अच्छे से पढ़िए और फिर उसके बेस पर आपको 5 एमसीक्यू क्वेश्चन मिलेंगे। सही ऑप्शन पर टिक करिए और पूरे पूरे 5 मार्क्स पाइए। अगला सेक्शन क्या है? अगला सेक्शन है writing. Writing prose and poetry. यहाँ पर क्वेश्चन आंसर आएंगे, 3 क्वेश्चन आएंगे, एक एक नंबर वाला, दो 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 नंबर वाले। यहाँ पर देखिए, where did Malu want to travel, फिर second and third question 2 2 marks का है, मेंशन भी है यहाँ पर। इस तरीके से आप अपने क्वेश्चन आंसर तैयार करिए। क्या होता है, हम क्वेश्चन आंसर तो तैयार कर डालते हैं लेकिन बाकी की चीज़ें तैयार नहीं करते, इसीलिए हमारे मार्क्स कहीं ना कहीं कम आ जाते हैं। अब आपके मार्क्स पूरे पूरे आएंगे, आप इस बार 40 आउट ऑफ 40 ही लाएंगे। अगला सेक्शन क्या है? ग्रामर। ग्रामर है 10 मार्क्स का। इसमें देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, which of the following sentences is punctuated correctly. यहाँ पर एक सेंटेंस दिया गया है, आपको पंक्चुएशन चेक करनी है। अगला क्या है, choose the correct options for given blanks. The sail boat is fast, the car is fill in the blanks then the sail boat, the aeroplane is the fill in the blanks of all. यहाँ पर आपको सही डिग्री ऑफ कंपैरिजन फिल करनी, मतलब ये क्वेश्चन डिग्री ऑफ कंपैरिजन से रिलेटेड है। अगला क्या है, choose the correct contraction for the word. यहाँ आपको वर not, shall not का शॉर्ट फॉर्म चूज करना है। अगला क्या है, अगले में आपको एक सेंटेंस बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको क्या करना है, describing words in the above sentences are. अब आपको बताने हैं कि इस ऊपर वाले सेंटेंस में डिस्क्राइबिंग वर्ड्स कौन-कौन से हैं। आप प्रैक्टिस करिए, मैंने आपको आंसर की दे दी है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। पहले आप अच्छे से प्रैक्टिस कर डालिए। अगला क्या है, अगला सेक्शन है क्रिएटिव राइटिंग, जो है 5 मार्क्स की। देखिए यहाँ पर दो तरीके के क्वेश्चन भी बता दिए गए हैं, बहुत अच्छी बात है। Choose two friends from your class who are very different from each other. Use the given clues to describe their nature. You may also add your own words to describe them. Word limit 50 to 75 words. यहाँ पर कुछ शब्द दे दिए गए, इसके आधार पर आपको अपने क्लास के दो दोस्तों को डिस्क्राइब करना है।
और आप इस क्वेश्चन को भी कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया था, look at the given picture and write the story in your own word. In pictures को देखिए और यहाँ पर स्टोरी लिखिए कि आखिर इस पिक्चर में कौन सी स्टोरी है। वर्ड लिमिट यहाँ पर भी सेट कर दी गई, लेकिन याद रखिएगा, आप ध्यान रखिएगा, जब भी आप क्रिएटिव राइटिंग का आंसर दे रहे हो और वो पाँच नंबर की हो तो आप कम से कम पाँच सेंटेंस तो लिखिए ही, आपको पूरे पूरे नंबर मिलेंगे। तो ये सेक्शन था हमारा क्रिएटिव राइटिंग का। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला सेक्शन क्या। अगला सेक्शन है स्पेलिंग, जो है फाइव मार्क्स का। Find the correctly spelled word. Second question related है प्रीफिक्स से, यानी एल वाई को दिए गए वर्ड के पीछे लगाइए और बताइए कौन सा वर्ड सही है। Which of the following is not a rhyming word of the word friend. अब यहाँ आपको आपको राइमिंग वर्ड बताना है। Find out the word with incorrect spelling, incorrect spelling वाले वर्ड को फाइंड करना है। फिर आपको क्या करना है, which of the following words can not be form from the letters of the word mother. अब मदर से ऐसा कौन सा वर्ड यहाँ पर है जो फॉर्म नहीं किया जा सकता है। अच्छे से रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चन है, इनको आप करिए। वो कैप क्या है, which of the following is not a synonym of the word beautiful. एक नंबर का क्वेश्चन है, जो वर्ड ब्यूटीफुल का साइनोनिम नहीं है उस पर टिक करिए। फिर आपको क्या करना है, प्लूरल बताना है। फिर आपको क्या करना है, एंटोनिम बताना है। फिर आपको क्या करना है, इस वर्ड की मीनिंग बतानी है। फिर आपको क्या करना है, it is honour to be a part of your team, A N the upon क्या भरना है यहाँ पर सही से। ये थे पाँच नंबर के क्वेश्चन। याद रखिएगा, आप इनसे क्या करिए, टॉपिक उठा लीजिए, जो जो इसमें क्वेश्चन पूछे गए हैं उस टॉपिक पर बेस्ड आप सारे क्वेश्चन का डालिए। जैसे एंटोनिम हो गया, प्लूरल हो गया, डिस्क्राइबिंग वर्ड हो गए, न्यू वर्ड आपको लिखाए गए होंगे, उनकी स्पेलिंग देख लीजिए, उनकी मीनिंग देख लीजिए। इस तरीके के क्वेश्चन वोकैब और स्पेलिंग वाले सेक्शन में आएंगे। ये था आपका पेपर क्लास फिफ्थ का। अब आपको क्या करना है, इस पेपर की अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। मैंने आंसर की भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपलोड कर दी है। पहले अपने क्वेश्चन पेपर को खुद से करिए, फिर देखिए आंसर की और मिलाइए आपने कितने मार्क्स इस क्वेश्चन पेपर में लाए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए लेके आने वाला हूँ मैथ्स का क्वेश्चन पेपर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय स्टूडेंट्स।